तो दोस्तों wwe raw 9 अक्टूबर 2022 raw का सीजन प्रीमियर है और इस raw में बहुत कुछ अनाउंस हो चुका है और ये raw काफी कमाल का होने वाला है। जैसे कि raw में रोमन रेंस अपनी पूरी ब्लड लाइन को लेकर रिटर्न आ रहे हैं और उसके बाद raw में हमें Bray Wyatt का भी रिटर्न देखने को मिलेगा। अब Bray Wyatt और रोमन रेंस का सेगमेंट क्या होता है इस वीडियो में मैं आपको जरूर बताऊंगा। और raw के बहुत सारे मैचेस भी अनाउंस हो चुके हैं, लेकिन जो सबसे बड़ा बिगेस्ट मैच हो रहा है वो है सेथ रॉलिंस वर्सेस बॉबी लैशली का मैच यूनाइटेड स्टेट टाइटल के लिए। अब इस मैच में सेथ रॉलिंस बॉबी लैशली को हरा के जीत पाएंगे या नहीं, ये सारी बातें भी मैं आपको इस वीडियो में जरूर बताऊंगा। तो इस वीडियो को आखिर तक जरूर देखिए और अगर आपको ये वीडियो पसंद आए तो इस वीडियो को लाइक और शेयर जरूर कीजिएगा और मेरे चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलिएगा। तो आइए दोस्तों अब करते हैं वीडियो को शुरू और मैं आपको बताता हूँ कि raw के सीजन प्रीमियर में क्या क्या होगा। सबसे पहले बात करते हैं सेथ रॉलिंस और बॉबी लैशली के बारे में। ये मैच हो रहा है यूनाइटेड स्टेट टाइटल के लिए। वैसे सेथ रॉलिंस ने मैच किया था एक्सट्रीम रूल्स में भी फाइटिंग पिट मैच, और इस मैच में सेथ रॉलिंस हार गए थे। मैट रिडल ने सेथ रॉलिंस को टैप आउट करवा दिया। raw में हो रहा है उस मैच में सेथ रॉलिंस बॉबी लैशली को हरा के न्यू यूनाइटेड स्टेट चैंपियन जरूर बनेंगे। सेथ रॉलिंस के पास चैंपियनशिप काफी दिनों से नहीं है और अब फाइनली वक्त आ चुका है कि सेथ रॉलिंस को टाइटल दे दिया जाए और सेथ रॉलिंस भी चैंपियन बन जाए। raw में एक मैच और हो रहा है और वो है Johnny Gargano versus Austin. Johnny Gargano Austin Theory को जरूर हराएंगे। raw में मिज का बर्थडे सेलिब्रेशन भी हो रहा है और मिज ने पहले ही ट्रिपल एच को यह कह दिया है कि डेक्स्टर लूमियस उनके बर्थडे सेलिब्रेशन में ना आए, लेकिन डेक्स्टर यहाँ पर जरूर आएंगे और डेक्स्टर मिज के ऊपर अटैक भी करेंगे। raw में हमें एक और बिगेस्ट रिटर्न देखने को मिल सकता है और वो रिटर्न है the beast incarnate Brock Lesnar का। डैनियल कॉर्मियर को लेकर ये न्यूज आ रही है कि डैनियल कॉर्मियर क्राउन ज्वेल में एक मैच करेंगे wwe के लिए और डैनियल कॉर्मियर का साथ देने के लिए वहां पर आएंगे ब्रॉक लेसनर, यानी कि क्राउन ज्वेल में ब्रॉक लेसनर वर्सेस डैनियल कॉर्मियर का मैच होगा। इन दोनों की दुश्मनी यूएफसी से चलती आ रही है, लेकिन यूएफसी में इन दोनों का मैच नहीं हुआ है, तो अब wwe क्राउन ज्वेल में इन दोनों का मैच करवा सकती है। वैसे भी हर साल क्राउन ज्वेल में कोई ना कोई लेजेंड रिटर्न आता है या कोई ना कोई यूनिक मैच तो जरूर होता है, तो मुझे लगता है कि ट्रिपल एच इस बार क्राउन ज्वेल में डैनियल कॉर्मियर को फाइट करवाएंगे और हमें क्राउन ज्वेल 2022 में versus the beast incarnate Brock Lesnar का भी मैच देखने को मिल सकता है। raw में हमें raw women champion Bianca Belair का भी सेगमेंट देखने को मिलेगा। सबने एक्सट्रीम रूल्स में ये सोचा था कि बेली अपनी टीम की मदद से बियांका बेलर को हरा देंगी और न्यू raw वुमेन चैंपियन बनेगी, लेकिन एक्सट्रीम रूल्स में बियांका बेलर ने तो कमाल ही कर दिया। बियांका बेलर ने बेली और उनके दोनों टीम पार्टनर को बहुत बुरी तरीके से मारा और लैडर में चढ़ के अपने टाइटल को तोड़ दिया और टाइटल को रिटेन कर लिया। लेकिन ये अभी तक क्लियर नहीं हुआ है कि बियांका बेलर और बेली की दुश्मनी खत्म हो जाएगी। मुझे लगता है कि raw में हमें फिर से इन दोनों का सेगमेंट देखने को मिल सकता है और उसके बाद बेली बियांका बेलर को क्राउन ज्वेल 2022 के लिए चैलेंज कर सकती है और इन दोनों का मैच एक बार फिर से raw वुमेन्स टाइटल के लिए हमें देखने को मिल सकता है क्राउन ज्वेल 2022 में। अब आइए दोस्तों बात करते हैं एक्सट्रीम रूल्स 2022 के सबसे बड़े रिटर्न के बारे में। एक्सट्रीम रूल्स खत्म हो गया था और हमें ऐसा लगा कि शायद Bray Wyatt रिटर्न नहीं आएंगे या कोई भी रिटर्न नहीं आएगा, लेकिन तभी अंधेरा हुआ और Bray Wyatt अपना सॉन्ग गाने लगे और फिर फायर फन फ्लाई हाउस के सारे कैरेक्टर धीरे धीरे ऑडियंस की तरफ दिखने लगे। हम लोगों को यकीन हो गया कि शायद Bray Wyatt रिटर्न आ रहे और उसके बाद Bray Wyatt का फायर फन फ्लाई हाउस का जितना भी कैरेक्टर है सबको दिखाया गया। यहाँ तक कि फिन का जब मुंह जल गया था उन्होंने जला हुआ मास्क पहना था तो वो भी दिखाया गया। और उसके बाद फायर फन फ्लाई हाउस भी दिखाया गया और ये दिखाया गया कि वो जल के खत्म हो चुका है। और फिर फाइनली एक दरवाजा नजर आया और उस दरवाजे से अंदर आए Bray Wyatt. Bray Wyatt को देख के सब शॉक में आ गए क्योंकि Bray Wyatt ने अपना पुराना कैरेक्टर यानी कि ईटर ऑफ द वर्ल्ड का कैरेक्टर फिर से अपना लिया है और अपने इसी कैरेक्टर में Bray Wyatt रिटर्न आए। अब सवाल ये उठता है कि Bray Wyatt अगर रिटर्न आए तो Bray Wyatt करेंगे क्या, किससे फाइट करेंगे, किसको चैलेंज करेंगे? तो मैं आपको बताता हूं कि Bray Wyatt क्या करेंगे। अभी Bray Wyatt हमें दो सरप्राइजेस दे सकते हैं। पहला सरप्राइज तो ये है कि वो अपनी एक न्यू वाइट फैमिली बना सकते हैं। अगर Bray Wyatt अपने ईटर ऑफ द वर्ल्ड के कैरेक्टर में रिटर्न आए तो वो अपनी न्यू वाइट फैमिली बना सकते हैं। अब अपना न्यू वाइट फैमिली बना के Bray Wyatt करेंगे क्या, मैं आपको बताता हूँ। raw में the bloodline भी रिटर्न आ रही है और अगर आप लोगों को याद नहीं होगा तो मैं आपको याद दिलाता हूँ कि रोमन रेंस ने रिटर्न आते के साथ फिन को हरा के फिर से यूनिवर्सल टाइटल जीता था, लेकिन उन्होंने पिन फिंड के ऊपर नहीं करवाया था, उन्होंने पिन करवाया था ब्रॉन स्ट्रोमैन के ऊपर। और उसके बाद से फिन को कभी भी रोमन रेंस के अगेंस्ट रीमैच नहीं मिला, जबकि ब्रॉन स्ट्रोमैन को रोमन रेंस के साथ एक और मौका मिला था, लेकिन फिन को कोई मौका नहीं मिला। लेकिन अब Bray Wyatt जब अपने नए character eater of the world के कैरेक्टर में रिटर्न आ चुके हैं और अगर Bray Wyatt अपनी एक नई फैमिली यानी कि न्यू वाइट फैमिली लेके रिटर्न आते हैं तो मुझे लगता है कि वो raw में रोमन रेंस और टीम ब्लड लाइन के ऊपर अटैक करते हुए नजर आ सकते हैं। अगर ऐसा हुआ तो wwe की टीआरपी कुछ ज्यादा ही ऊपर चली जाएगी, क्योंकि wwe फैंस को ये उम्मीद है कि एक बार रोमन रेंस और Bray Wyatt का मैच होगा और ये मैच का इंतजार wwe फैंस काफी टाइम से कर रहे हैं। काफी टाइम के इंतजार करने के बाद Bray Wyatt wwe में रिटर्न आए और मुझे लगता है कि अब ये मैच जरूर होगा जहां पर एक तरफ रहेंगे रोमन रेंस और दूसरी तरफ रहेंगे Bray Wyatt और ये मैच होगा अनडिस्प्यूटेड wwe यूनिवर्सल टाइटल के लिए। या ये भी हो सकता है कि team Wyatt family versus team bloodline का ही मैच हमें देखने को मिल सकता है। तो दोस्तों आप लोग कमेंट में जरूर बताइए कि Bray Wyatt अगर raw में रिटर्न आते हैं तो क्या Bray Wyatt team bloodline और रोमन रेंस के ऊपर अटैक करेंगे या नहीं, और क्या Bray Wyatt अपनी न्यू वाइट फैमिली को raw में लेके आएंगे या नहीं। और कमेंट में ये भी जरूर बताइएगा कि आपको ये वीडियो कैसा लगा। अगर आपको ये वीडियो अच्छा लगा होगा तो इस वीडियो को लाइक और शेयर जरूर कीजिए और मेरे चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलिएगा। तो दोस्तों अभी के लिए बस इतना ही, मैं मिलता हूं आपको थोड़ी देर में wwe के नेक्स्ट अपडेट के साथ। तब तक के लिए thank you and good bye. और चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल मत भूलिएगा और बेल आइकन को जरूर दबाइएगा। तो दोस्तों thank you and good bye.